आपतास आयुर्वेदा, रीच आयुर्वेदा टू एच, चरका फॉर इम्मुनिटी, बिगेस्ट एवो नैशनल लेवल वीडियो कॉंटेस्ट ओन बिहाफ अफ चरका जैंती 2021, प्रेजेंटेट बाइ टीम आपतास, को स्पॉंसर बाइ, हिमालिया विल्नेस कंपनी, श्री धूत पापेश्वर लिमिटेड, वाइसेस कॉलेज ओफ फामिसी, नर्सिंग और पारामेडिकल्स. यदि सही रितु में सही मातरा में हो, तो इससे आपका ओज बढ़ेगा, अन्यथा वही ओज घटेगा, अत्यदेख व्यायाम से भी शरीर को हानी होती है. जब तक आप खुद को और अपने चिंताओं को नियंत्रित नहीं करेंगे, तब तक दवाईया, आशदिया, कल्पनाई या जो भी ले लो, सब बेयसर होंगी. रूक्ष पोजन, अल्प भोजन, घरित से होने वाले नुकसान कई जबा चर्चित हैं, परन्तु, यदि आप घरित को ये किसी अन्यस नहद रव्य को भोजन में मिलाकर खाएंगे, तो पाचन भी अच्छा होगा, और पूरे शरीर को बल भी मिलेगा. समय से सोना, समय से जागना बहुत ज़रूरी है. यदि आप रात को देर से सोएंगे, तो वाद समंदित रोग होंगे. और यदि सुभा सूरे उदे के बाद उठेंगे, देर से उठेंगे, तो कफ समंदित रोग होंगे. यदि आप अपने ओल्ष को बढ़ाना चाहते हैं, तो सबसे पहले, सूरे उदे से पहले उठना सीखें. यह उठना सुभाविक होना चाहिए, जबरदस्ति का नहीं. सुभाविक कैसे, रात को समय से सोएं, उतना ही भोजन करें, जितना की पच जाएं. और सुभा, आपकी नींद खुद बखुद खुल जाएं. दूसरा, मालिश करें. स्नान करने से पहले. सर्दियों में सर्सों के तेल से, गर्मियों में नारियों के तेल से, और अन्य रित्यों में तिल के तेल से. विशेश का सिर में, कानों में और पैरों में मालिश करें. तीसरा, उशन भोज खाएं यदि आप बिमार हैं तो खिचड़ी दल्या अन्य पत्थे करपनाओं का सेवन करें चौथा ब्रह्मचर्या का पादन करें खुद को बहतरीन बनाने के लिए नई चीजे सिखें नए मित्र बनाएं दान करें सदा प्रसन रहें मन में करुणा और मित्रता की भावना रखें दुशकर्मियों और दुशकर्मों से दूर रहें इंद्रियों को सदा वश में रखें और नियंत्रित करके रखें कहने को तो बहुत कुछ है परन्तु समय के सीमा है इसमें इतना ही कह पाऊंगी धन्यवाद